Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं IGNOU के री रजिस्ट्रेशन फॉर्म के बारे में। दोस्तों फाइनली IGNOU ने जनवरी 2021 के लिए री रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्टार्ट कर दिया है। कौन कौन से स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन करेंगे, इस बार क्या फॉर्म में बदलाव किए गए हैं, क्या चेंजेस हैं, उसको भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके और उनका जो है री रजिस्ट्रेशन मिस ना हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट का री रजिस्ट्रेशन मिस हो जाता है, वो परेशान होते हैं, फिर बाद में प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो पे आगे चलते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कौन कौन से स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन करवाने वाले हैं इसमें। तो दोस्तों जैसे कि आप, आप बैचलर डिग्री के जितने भी स्टूडेंट हैं, B A G, B com, B S C G, B C A, B T S और जो बी एस डब्ल्यू जी हैं और बी बी आर एल या बी ए वी टी एम के जितने भी जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के इनरोल्ड स्टूडेंट हैं, ध्यान से सुन लीजिएगा, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के इनरोल जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो सेमेस्टर वाइज हैं चाहे वो ईयरली हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं बैचलर के जो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में इनरोल्ड हैं वो करवाएंगे। और जितने भी जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के मास्टर प्रोग्राम में इनरोल्ड स्टूडेंट हैं, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में मास्टर प्रोग्राम में इनरोल्ड स्टूडेंट हैं, चाहे वो सेमेस्टर वाइज है चाहे ईयरली वाइज है, वो सारे स्टूडेंट इसमें री रजिस्ट्रेशन में अपना जो स्टार्ट है पोर्टल उसमें करेंगे अपना री रजिस्ट्रेशन। और इसके साथ साथ दोस्तों जिनका रह गया है पिछले जुलाई 19 में इनरोल्ड है या उससे पहले इनरोल्ड है, उन्होंने री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है या भूल गए हैं या रह गया है, मिस हो गया किसी कारणवश, वो सारे स्टूडेंट अपना री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। सर्टिफिकेट डिप्लोमा के लिए कोई री रजिस्ट्रेशन नहीं होता, सिर्फ उनको छोड़ के या सर्टिफिकेट जो डिप्लोमा प्रोग्राम है जो सेमेस्टर वाइज है उनको छोड़ के। तो दोस्तों ये सारे स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन करवाने वाले हैं। तो अपना सेकेंड ईयर और या सेकेंड सेमेस्टर में आप अपना इनरोल करेंगे। नए स्टूडेंट के लिए मैं बता रहा हूँ, ये पुराने स्टूडेंट को पता होगा री रजिस्ट्रेशन कैसे क्या होता है। तो इसके पे मैं सेपरेट वीडियो भी बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप कर लेंगे। स्टेप बाय स्टेप कैसे री रजिस्ट्रेशन करना है वो भी मैं बना चुका हूँ, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख के कर सकते हैं। तो ये सारे स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। री रजिस्ट्रेशन बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, खासकर जो है मास्टर डिग्री के प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, क्योंकि उनका इस बार से जो है जो बहरहाल आप जनवरी के एनरोल स्टूडेंट हैं ये आपके पे लागू नहीं होगा, लेकिन जितने भी जुलाई के स्टूडेंट हैं उन पे ये लागू होगा कि उनका वन ईयर जो है कम कर दिया गया है जो है मास्टर डिग्री प्रोग्राम में, तो वो अब चार साल के में ही कंप्लीट करना पड़ेगा। बाकी बैचलर और बैचलर का तो सेम ही है, सिक्स ईयर दिया जाएगा, लेकिन री रजिस्ट्रेशन आप बिल्कुल मिस ना करें अपना, आप आगे से ये ध्यान रखें।
क्योंकि जो है आपका जो है री एडमिशन आगे से लगभग बंद ही हो चुका है, री री एडमिशन अब नहीं होगा ड्यूरेशन आगे एक्सटेंड करने के लिए। तो दोस्तों आगे चलते हैं वीडियो पे। तो दोस्तों अभी जो होम पोर्टल है उस पर अभी अपडेटेड नहीं है, ये आपको जाना पड़ेगा IGNOU के होम पेज पे। जब जाएंगे जहाँ पे री रजिस्ट्रेशन लिखा है, री रजिस्टर ऑनलाइन लिखा है, सॉरी रजिस्टर्ड ऑनलाइन लिखा है, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको री रजिस्ट्रेशन का एक लिंक मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे इस वाले, जैसे कि ये आपको दिख रहा है यहाँ पे re Re-registration for January 2021 session. तो ये आप जो लास्ट डेट रखी गई है वो फिफ्टींथ जनवरी 2021 रखी गई है। तो लास्ट डेट आप मे भी एक्सटेंड हो जाए, एक्सटेंड होगी जहाँ तक उम्मीद है। आप लास्ट डेट का इंतज़ार मत करिएगा। इस बार ये पोर्टल जो स्टार्ट किया गया है इंटरनेशनल डिवीज़न और जो है इंडियन स्टूडेंट के लिए सेम पोर्टल रहने वाला है, ठीक है। और अगर आपने री रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, आपने फर्स्ट टाइम री रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो न्यू पे क्लिक करके आपको यहाँ पे अपना यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। वो मैं कैसे करना है आगे मैं बता बता दूंगा और इसके पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लीजिए, वहाँ पे मिल जाएगा। और आपको रजिस्ट्रेशन करने में या पहले से रजिस्टर्ड है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, ओटीपी नहीं आ रही है, पासवर्ड भूल गए हैं, पहले से रजिस्टर्ड है, फ्रेश स्टूडेंट के केस में अगर आपका पासवर्ड नहीं आ रहा है, ओटीपी नहीं आ रही, कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप अपने नज़दीकी रीजनल सेंटर, जो कंसर्न रीजनल सेंटर है, वहाँ पे अप्रोच करेंगे ये रीसेट करने के लिए, ये सब करने के लिए। पिछली बार ये लिखा नहीं गया था, इस बार ये लिख दिए हैं। या आपका मोबाइल नंबर चेंज करना है या फिर आपका ईमेल आईडी अपडेट करना है, सबके लिए अपने रीजनल सेंटर पे आप कांटेक्ट करोगे। पिछली बार ये लिखा नहीं था, बहुत सारे स्टूडेंट परेशान थे, ठीक है। अपना सब्जेक्ट केयरफुली चूज कीजिएगा ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो, फिर चेंज करवाना पड़ता है, बहुत सारी समस्या आती हैं, ठीक है। पेमेंट आप किसी debit credit card net banking के थ्रू कर सकते हैं, यूपीआई के थ्रू पेमेंट मत करिएगा, ज़्यादातर यूपीआई का पेमेंट फंस जाता है, प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो आप री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट का वेट मत करिएगा, फोर पॉइंट में इन्होंने लिखा है, मैं मैं भी यही कहूँगा आप एक बार चेक कर लीजिए, पेमेंट भले बाद में करिएगा। अभी कोई आपको ओटीपी का इशू या कोई ऐसा प्रॉब्लम आता है तो पहले से पता रहेगा, तो आप जब भी समय लगेगा रीजनल सेंटर पर चेंज करवा के फिर आगे कर लीजिएगा, लेकिन अभी एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। और आपका एक बार पेमेंट हो गया तो अगर पेमेंट सक्सेस नहीं होता है तो इमीडिएट दूसरा पेमेंट आप मत करिएगा, एक दिन कम से कम इंतज़ार करिएगा, हो सकता है वही पेमेंट अपडेट हो जाए। अगर नहीं हो रहा है तो फिर आप आगे पेमेंट करिएगा, अपना बैंक वगैरह चेक कर लीजिएगा, अगर पेमेंट डिडक्ट हो गई है तो फिर पेमेंट मत करिएगा, वो बाद में अपडेट हो जाती है, ठीक है। और आगे अगर पेमेंट एक बार कर दिए हैं तो दोबारा पेमेंट ना करें, अगर किसी कारणवश गलती से पेमेंट हो भी जाता है तो आपको सेम अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगा जब भी आप पेमेंट करेंगे अपना डेबिट क्रेडिट कार्ड यूज़ करें, नेट बैंकिंग यूज़ करें, ताकि कोई प्रॉब्लम हो तो जो फी रिफंड हो आपके ही अकाउंट में आए, ठीक है। इनकेस आप थर्ड पार्टी, तो थर्ड पार्टी में आता है आपका साइबर कैफ़े वगैरह। साइबर कैफ़े वगैरह अगर अगर आप री रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो वहाँ पे आपका जो फाइनल प्रिंट आउट जो है पेमेंट का वो कंफर्मेशन का ज़रूर लें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे प्रॉब्लम फेस करते हैं कि वो पैसे दे देते हैं, वो पेमेंट नहीं होता है, वो स्लिप भी नहीं लेते हैं, फिर वो प्रॉब्लम आती है, उनका ईयर सिक्स ईयर का गैप हो जाता है तो प्रॉब्लम हो जाती है स्टूडेंट्स को। बाकी जो ये एमपी प्रोग्राम है, एमपीबी प्रोग्राम है और MCA programme, master of जो है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एमबीए जिसको आप बोलते हैं, एमबीए और एमबीए बैंकिंग फाइनेंस और एमसीए का जो है फिफ्थ दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है, अभी ये एडेड नहीं है। बाकी के सारे स्टूडेंट आप अपना रजिस्टर्ड करके अपना लॉगिन करके आप री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नए स्टूडेंट के लिए मैं यही सजेस्ट करूँगा, मैं वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर ठीक है। बाकी इस पर आप क्लिक करेगा, क्लिक करने के बाद आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। सेम ऐसे ही यहाँ पे लॉगिन करना है, जिन्होंने बैचलर डिग्री के स्टूडेंट है जो थर्ड ईयर में लेंगे या तो वो आपको पता ही होगा कैसे करना है। बाकी जो फ्रेश स्टूडेंट है वो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके अपना यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे, उसके बाद फिर अपना करेंगे। इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, जैसे कि पहले भी बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप कर सकते हैं। ठीक है, पासवर्ड वगैरह भूल गए तो रीसेट कर लीजिएगा। लॉगिन करके आपको फॉर्म फॉर्म भरना है, ध्यान से आप फॉर्म भरिएगा, कोई गलती मत कीजिएगा। अभी एक दो दिन वेट कर लो, आराम से देख के चेक करके फिर करना है आप। ठीक है, कोई प्रॉब्लम आता है तो अगर इसमें ओटीपी वगैरह में तो अपने रीजनल सेंटर पे कांटेक्ट करिएगा। अगर अगर और कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगा। कोई प्रॉब्लम आए तो ज़रूर लिखिएगा। बस यही था दोस्तों इस वीडियो में, आगे कोई और भी अपडेट आएगी तो मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।